12 नौंबर 2023 दिवाली के दिन पूरे देश में पठाकोई का सोर सुनाई देगा लेकिन इससे भी ज्यादा सोर होने वाला है सिनेमा गरों में क्योंकि इस दिन सूपर इस्टार सलमान खान की फिल्म टाइगर त्री देने वाली है बॉक्स ओपिस पर दस्तक जियां दोस्तों आप सभी की जानकारी के लिए बता देखे लगबग चार दिनों के इंदिजार के बाद सूपर इस्टार सलमान खान की फिल्म टाइगर त्री जिनेमा गरों में दस्तक देने वाली है और सारे बले रिकार्ड को तोड़े है वाली जिसका अंदाजा इसी वास्ते लगाया जाता है कि ये फिल्म एडवांस बुकिंग में तमाम बले रिकार्ड अपने नाम कर चूद कीजियां दोस्ते फिल्म के एडवानस बुडिया को पांच नॉम्बर वाले दिन दुनिय वन में सुरू कर दिए गया था और इस फिल्म की शुरुआ थी तीन दिनों के ऐड़ाऌस बुकिंग का जो डाटा सामने निकल कर आया है उसने सभी को हरांद कर दिया है अगर बात करे फिल्म क के बारे में तो फिल्म में अपने पहले दिन के लिए इंडिया से अभी तक लगबग साड़े च्छे करोड के एडवांस बुकिंग कर लिए और इंडिया में एडवांस बुकिंग कापी जल्दी रफ्तार पकड़ने वाली है पर अंदाजा लगा जा रहा है कि यह फिल्म सोपर अभी तक लगबग 3,42,100 इंट्रेस्ट मिल चुके हैं जो कि अपने आप में कापी बड़ा रिकार्ड है साथ ही आप सभी को बता दे कि आइमेक्स में कापी अच्छा क्रेश देखा जा रही हैं दोस्तों आइमेक्स में इस फिल्म के कापी ज्यादा टिकेट बिक रह सब्सक्राइब कापी अच्छे हैं और वहां से फिल्म कापी अच्छी एडवान बुकिंग कर रही है तो आप सभी सूपर इश्टार सलमान खान की फिल्म टाइगर 3 को देखने के लिए कितना एकसाइट आप सभी क्या लगता है यह फिल्म अपने पहले दिन कितने करोर की कवाई दुनियों बाग से कर सकते हैं हमें कमेंट करके यह बताईए पर अगर एक तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब यह करें